सो, अभी से कुछ देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी, ठीक है, उसमें आप सभी को दिखाई दे रहा होगा lieutenant general Anil Anil Puri sir ने काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे आज फिर से शेयर करी हैं। और उसके बाद आपका इंडियन एयरफोर्स का भी देख सकते हो, जो सर थे उन्होंने भी काफ़ी सारी चीज़ें बताई कि अभी जितनी रिक्रूटमेंट हो रही हैं फिर धीरे धीरे बढ़ती जाएंगी, नाइन थाउजेंड टू टेन थाउजेंड होंगी, सारी की सारी चीज़ें। वैसे वो वीडियो फॉर्मेट भी में भी है, मैं आपको वीडियो भी प्रोवाइड करा दूंगा, कुछ देर बाद चैनल पे अपलोड कर दूंगा, so don't worry. And but उससे पहले एक इंपॉर्टेंट अपडेट देना था। आज के क्या अपडेट हैं, आर्मी का भी शेयर कर दूंगा, नेवी का भी शेयर कर दूंगा, एयरफोर्स का भी शेयर कर दूंगा। एयरफोर्स का तो पीआईबी इंडिया ने ट्विटर हैंडल पे अपडेट भी किया था, मैंने कहा चलो बता देते हैं यहाँ पे। सबसे पहले तो यही आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है तो शेयर कर देते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे और टॉपिक पर डिस्कस करेंगे। सो टाइमलाइंस फॉर इंडक्शन यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, नोटिफिकेशन जैसा कि आप सभी को लिखा हुआ है यहाँ पे आउट हो चुका है 20 जून 2022 को। तो ऑफिशियली 20 जून 2022 को आपका नोटिफिकेशन मतलब कल शाम को ही जारी कर दिया गया था, ये चीज़ आप सभी को पता होगी। डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन 24 जून से आपका फॉर्म फिलिंग स्टार्ट होगा और 5 जुलाई यहाँ पे आपका क्या होगा, लास्ट डेट होगी। आगे बढ़ते हैं, स्टार एग्जाम ऑनलाइन 250 सेंटर्स, तो मतलब ऑल ओवर इंडिया आपके पेपर कंडक्ट कराए जाएंगे। ऑनलाइन आपका पेपर होगा, 250 रुपीज़ चार्ज लगेंगे। 24 जुलाई 22 से लेके 31 जुलाई 22 तक आपका यहाँ पे पेपर कंडक्ट कराए जाएंगे, ठीक है। पाँच छः दिन पेपर चलेंगे। पहले क्या था, कैंडिडेट सोच रहे थे एक दिन में पेपर कैसे हो जाएगा। बहुत कैंडिडेट का कमेंट आया था जब ये कल नोटिफिकेशन आया था, तो कैंडिडेट ने बोला था कि भाई मेरा तो 24 जुलाई को लेखपाल का पेपर है। तो भाई ये चीज़ है, ज़रूरी नहीं कि आपका पेपर उसी दिन उसी शिफ्ट में पड़ जाए, वो कोई इंसिडेंट होता है, बाकी don't worry. Call letter for phase second, phase second exam के लिए कॉल लेटर कब आएंगे, अगस्त 10 को। तो बस अगस्त 10 को आपका रिजल्ट आएगा, अगस्त 10 को आपका रिजल्ट आएगा, ठीक है, अगस्त 10 को आपका रिजल्ट आएगा। ये ऑफिशियल है यहाँ पे, मतलब जिस दिन आपका फेज सेकंड रिजल्ट आएगा उसी दिन फेज सेकंड के एडमिट कार्ड आते हैं। ये कल के नोटिफिकेशन पे दिया हुआ था, अगर नहीं पता तो आप आई बटन पे वीडियो का लिंक दे दूंगा, जाके वहाँ पे देख सकते हो। फेज सेकंड एग्जाम कब से स्टार्ट होंगे, conduct of phase second exam, उसके लिए लगभग 10 दिन का समय मिलेगा। 21 अगस्त 22 से लेके 28 अगस्त 2022 आपका फेज सेकंड एग्जाम कंडक्ट कराए जाएंगे। मेडिकल एग्जाम जो होगा आपका 29 अगस्त से लेके 8 नवंबर के बीच आपका कंडक्ट कराए जाएंगे। Medical conduct of phase second exam जो होंगे 21 अगस्त 22 से लेकर 28 अगस्त 22 तक, और आपका मेडिकल एग्जाम 22 अगस्त 22 से लेकर 8 नवंबर 2022 तक कंडक्ट कराए जाएंगे, ठीक है। फेज सेकंड एग्जाम के बारे में चीज़ें यहाँ पे मेंशन की गई हैं, देख सकते हो आप सभी। आगे बढ़ते हैं, आगे फेज सेकेंड एग्जाम और मेडिकल एग्जाम में कोई भी टाइम नहीं मिल रहा है इस बार। मेडिकल एग्जाम के लिए कोई भी टाइम नहीं मिलेगा। जैसे ही आपका फेज सेकंड एग्जाम खत्म हुए, आपके मेडिकल एग्जाम अगले दिन से स्टार्ट हो जाएंगे। तो एक साइकिल चलने लगती है ना ऐसे ऐसे, वही चीज़ यहाँ पे इस बार होगी। दो दो महीने, एक एक दो दो महीने जो टाइम मिलता था, इस बार कुछ ऐसा नहीं मिलेगा। तैयारियाँ आपको ज़ोरों से करनी पड़ेंगी।
PSL आपका एक दिसंबर को आएगा। इनरोलमेंट आपका ग्यारह कब दिया हुआ है, ग्यारह दिसंबर को आ जाएगा। और एनरोलमेंट का जो पीरियड है वो बाईस दिसंबर से लेके उनतीस दिसंबर रहेगा, मतलब सेंटर्स पे आपको बुला लिया जाएगा। और कोर्स कमेंसमेंट मतलब एनरोलमेंट पीरियड मतलब आपको सेंटर्स पे बुला लिया जाएगा, ज्वाइनिंग लेटर तभी आ जाएंगे। एक ग्यारह दिसंबर को, दो चार पाँच दिन में उधर से पहले ही डिस्पैच कर दिए जाएंगे, जो भी कैंडिडेट सेलेक्ट होते जाएंगे। और बाईस दिसंबर दो हज़ार बाईस को लेके उनतीस दिसंबर 2022 तक यहाँ पे चलने वाला है। कोर्स कमेंसमेंट के बारे में बात कर लेते हैं तो 30 दिसंबर 2022 को आपका ट्रेनिंग वाला कोर्स आपका स्टार्ट हो जाएगा, जबकि इंडियन नेवी का जो है आपका 21 नवंबर को आपका स्टार्ट हो जाएगा। ये ऑफिशियली रिलीज कर दिया गया। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो ये आज के अपडेट्स है। उसके बाद एक और अपडेट आपको दे देता हूँ यहाँ पे कि Indian Army का जो है, Indian Army का जो एग्ज़ाम, पहले तो मान लो रैली भर्ती कब से स्टार्ट होगी, तो एक जुलाई से। जिनको नहीं पता उनके बाद उनके पास तक बात पहुँचा दो कि Indian Army के जो फॉर्म फिलिंग होंगे एक जुलाई से आपका फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो जाएगा। A R O wise recruitment आएंगे एक, एक जुलाई को आप अपना आर्मी की वेबसाइट में जाके देख सकते हो सारी की सारी चीज़ें। दूसरा नंबर, आर्मी के एग्जाम कब कंडक्ट कराए जाएंगे, तो जैसा कि सर ने बताया था कि दो फेजेस में Indian Army की रिक्रूटमेंट आएंगी। पहले में लगभग ट्वेंटी फाइव के मतलब पच्चीस हज़ार कैंडिडेट को लिया जाएगा, जबकि दूसरे में फिफ्टीन के कैंडिडेट को लिया जाएगा। तो जो ट्वेंटी फाइव के कैंडिडेट पहले में लिए जाएंगे, और ये भी कहा आज उन्होंने, आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में आप सभी के साथ शेयर कर दूंगा, then don't worry. ये भी कहा सर ने आज कि मे भी हो सकता है किसी किसी डिस्ट्रिक्ट में दो बार वैकेंसी आ जाए, ठीक है, लेकिन इस चक्कर में मत पड़िएगा अभी, मतलब मे बी मे बी के चक्कर में जैसा उन्होंने कहा वो चीज़ मैंने आप सभी को बता दी। ऑल ओवर कंट्री नियुक्त किया जाएगा आप सभी को मतलब। और उसके बाद हाँ, तो ये एक जुलाई से फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो जाएगा, एक जुलाई से फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो जाएगा और पूरा पूरा एक महीना एग्जैक्ट आपको दिया जाएगा। फर्स्ट वीक ऑफ अगस्त से आपके रैली भर्ती स्टार्ट हो जाएंगे। रैली भर्ती वही आपका होता है जो प्रोसेस वही कंप्लीट, पहले रनिंग फिर फिजिकल फिर मेडिकल, ये प्रोसेस होने के बाद आपका C common entrance exam conduct कराया जाएगा। जो कॉमन एंट्रेंस एग्जाम, जो पहला एंट्रेंस एग्जाम होगा वो सोलह अक्टूबर को कराया जाएगा। कब कराया जाएगा? सोलह अक्टूबर को कराया जाएगा। जबकि दूसरा जो एग्ज़ाम होगा वो तेरह नवंबर को कराया जाएगा। जबकि दूसरा जो एग्ज़ाम होगा वो तेरह नवंबर को कराया जाएगा सीई एग्ज़ाम का। दूसरे ये इन्हीं दो बैचेस का है। ये फर्स्ट बैच होगा जिनके एग्जाम्स कंडक्ट कराए जाएंगे। जो सेकंड बैच होगा उसका जो एग्जाम कंडक्ट कराए जाएंगे वो जनवरी में कराए जाएंगे। जो वो जनवरी में कराए जाएंगे और उनका जो ज्वाइनिंग होगा वो फरवरी में होगा। उनका जो ज्वाइनिंग होगा वो फरवरी में होगा। ये ऑफिशियल है। ये कब है? ये ऑफिशियल है, आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का नतीजा है। उसके बाद इंडियन नेवी की बात कर लेते हैं। इंडियन नेवी का भी आज शाम तक में भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया जाएगा। मैं भी क्या बोला तो गया है आज का ही, और जैसा कि जब से बोला गया वो सारी की सारी चीज़ें सही होती चली आ रही हैं, तो आज उसका भी नोटिफिकेशन अपने सामने दिखाई दे जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, our recruitment calendar was decided, यहाँ पे नेवी का दिया हुआ है for June 25, but it will start tomorrow June 22। Low online registration to start from July 1 onwards. Vice Admiral Dinesh K Tripathi, chief of personnel COP Indian Navy. Indian Navy का लो ऑफिशियल ऑफिशियली बड़ा अपडेट आ चुका है। इंडियन नेवी की तरफ से यहाँ पे कैलेंडर जारी कर दिया गया। क्या है कैलेंडर कि publish recruitment calendar for Agniveer 2022, 25 जून को नोटिफिकेशन आएगा। एक जुलाई से आपका फॉर्म फिलिंग स्टार्ट होगा। Detail notification of Agniveer batch nine nine जुलाई को आएगा।
और उसके बाद application window open for Agniveer 2022 batch 15 से 30 जुलाई, मतलब जब आपका एप्लीकेशन फॉर्म फिलिंग होगा 15 से 30 जुलाई। Examination physical fitness test mid October और medical and joining at I N S का कॉमेंसिंग 21 नवंबर। ये इंडियन नेवी का लो ऑफिशियली आ गया, इंडियन नेवी का भी ऑफिशियली आ गया। ये भी बहुत बड़ी चीज़ है, बहुत बड़ा अपडेट है कि अभी अभी जस्ट आया है, ठीक है, अभी अभी जस्ट आया है। यहाँ पे देख सकते हो आप सभी। As per DG shipping order to Agniveer after 4 years of training, they can directly get into merchant navy. Vice Admiral Dinesh Tripathi sir ने कहा है। यहाँ पे इंडियन नेवी से रिलेटेड भी एक अपडेट है ऑफिशियली। उसके बाद ये सारे के सारे बड़े अपडेट्स हैं जो मैं आप सभी को शेयर करता रहता हूँ। तभी मैं कहता हूँ टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, जो डाउट आ रहे हो कमेंट सेक्शन पे आज कर लीजिएगा, मैं वहाँ पे सारी की सारी चीज़ें आप सभी के साथ में शेयर कर दूंगा। तो यहाँ पे ये there are there is absolutely no changes in the process of induction. Indian Airforce का जो प्रोसेस होगा उसमें कोई भी चेंजेस नहीं होने वाले। Entry level qualification, examination syllabus और medical standard. All enrolment in air force will take place only through Agniveer. Vayu air force air marshal Suraj Kumar Jha air officer in charge personnel A O P sir का आज का कहना है, ये आज का ऑफिशियली अपडेट है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं और चीज़ों को और भी अच्छे से डिस्कस कर लेते हैं। हटाओ क्या आ रहा है भाई। बाकी आप सभी के जितने भी डाउट आ रहे हो, जो भी डाउट, अच्छा एक कैंडिडेट तो बहुत मतलब आज का एक वीडियो मैंने मॉर्निंग में बनाया, उसमें बोल रहे थे भैया जीडी नहीं होगा। मैं बता देता हूँ 82 टेस्ट का मतलब ही होता है जीडी, 82 टेस्ट का मतलब ही होता है जीडी, ग्रुप डिस्कशन। बाकी एग्जाम्स के लिए पढ़ाई करनी स्टार्ट कर दी होगी। Online mock test airforce action Y group exam के लिए, आर्मी सी एग्जाम के लिए, हर एक एग्जाम के लिए अवेलेबल है। तो डेफिनेटली परीक्षा app पे आके लगाइए, कम प्राइस में आपको एग्जाम रिलेवेंट मिल जाएंगे। सो डोंट वरी कि भैया बहुत ज़्यादा प्राइस है। और ज़्यादा मैं एक ही सजेशन दूंगा कि कोर्स के लिए लाइक इधर उधर ज़्यादा मत भटको, आपको जो पहले आपने पढ़ा, जो नोट्स बनाए उन्हीं को रिवाइज़ करो। मैं फुल कोशिश करूँगा कि आप सभी को टेलीग्राम पर काफ़ी सारा मटीरियल, स्टडी मटीरियल प्रोवाइड करा पाऊँ। तो चलो यहाँ पे एयरफोर्स का देख लेते हैं। जैसे एयरफोर्स का किसी को टेस्ट बाई करना है तो एयरफोर्स पे आते हैं, यहाँ पे काफ़ी सारे टेस्ट है अपने सामने। तो मैं करता क्या हूँ, airforce X group 15 test special, इस पर एक्सप्लोर पे क्लिक करता हूँ, अनलॉक फॉर रुपीज़ 249 पे क्लिक करूँगा और उसके बाद यहाँ पे ऊपर एक इधर एक कोड का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है, इधर एक कोड का ऑप्शन आ जाएगा। देखो यहाँ पे तो आपको कोड फिल कर देना है ONLINED50, O N L I N E D fifty, और उसके बाद आपको यहाँ पे अप्लाई कर देना है। जैसे ही आप अप्लाई करोगे, सामने यहाँ पे अप्लाई का ऑप्शन लिखा है, अप्लाई कर दोगे, वन ट्वेंटी फाइव रुपये की छूट, वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़ आपको पे करने पड़ेंगे और आप यहाँ पे ऑनलाइन मॉक टेस्ट लगा पाओगे। रैंकिंग देखने को मिलेगी, एवरीथिंग, सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे दिखाई देती हैं। डाउट है कॉमेंट सेक्शन में आज कर लीजिएगा, आप वीडियो को दोस्तों के साथ में शेयर करिएगा। बाकी वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच, जय हिंद एंड ऑल।